So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फ्रेंड, अगर आपकी जो कार है अगर वो काफ़ी ज़्यादा Engine oil कंज्यूम कर रही है, मीन्स अभी आप अपने व्हीकल का Engine oil जो है वो टॉपअप करते हो और कुछ टाइम में जब आप व्हीकल का Engine oil चेक करते हो तो उसका लेवल जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है और इंजन जो है वो काफ़ी ज़्यादा ऑयल कंज्यूम कर लेता है। तो आज आप बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आए हो। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रॉपर गाइड करने वाला हूँ, प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। अगर आपकी कार के अंदर कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो रही है कि Engine oil जो है वो व्हीकल के अंदर बहुत ज्यादा कंज्यूम हो रहा है, मीन्स ऑयल जो है वो बहुत ज्यादा आपकी व्हीकल खा रही है, तो ऐसे कंडीशन में करना क्या है और हमारे व्हीकल के अंदर एक्चुअल में ऐसी प्रॉब्लम क्या है जिस वजह से ये चीजें हो रही है। तो आज के इस वीडियो के अंदर आपको मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो फिर रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल सके। सो फिर मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अमान, बिना टाइम वेस्ट करे आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, बहुत से व्हीकल्स के अंदर ये प्रॉब्लम आती है, चाहे आपकी पेट्रोल कार हो या फिर डीजल कार हो। तो पॉइंट वाइज मैं आपको सारी चीजें कवर करूंगा। सबसे फर्स्ट जो पॉइंट आ जाता है फ्रेंड, अगर Engine oil consumption हो रहा है ज़्यादा तो उस कंडीशन में हो सकता है आपके इंजन की जो सील्स हो गई या फिर जो गैस्केट्स हो गए वो कहीं ना कहीं खराब है। अगर इंजन के अंदर जो भी सील लगी हुई है अगर वो कहीं ना कहीं डैमेज है तो उस कंडीशन में होता क्या है फ्रेंड, जो भी Engine oil है वो कहीं ना कहीं आपके कंबशन चैम्बर में जलना शुरू हो जाता है। तो अगर Engine oil कहीं ना कहीं बर्न होगा तो उस कंडीशन में Engine oil का लेवल डेफिनेटली कम होने वाला है। तो आप किसी भी वर्कशॉप पे जा सकते हो, वहाँ आप व्हीकल का ये चेक कराओ कि इंजन सील्स जो है वो कहीं ना कहीं डैमेज तो नहीं है कोई ना कोई, या फिर उसकी जो रबर हो गया है वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड तो नहीं हो गई, या फिर उसके अंदर कोई क्रैक फॉर्म तो नहीं हो गया है। तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, Engine oil consumption ज़्यादा हो जाता है और आपकी व्हीकल जो है वो काफ़ी ज़्यादा Engine oil कंज्यूम करना शुरू कर देती है। सेकेंड एक मोस्ट कॉमन रीजन हो जाता है, वो आ जाता है आपके पिस्टन रिंग्स का। फिर जो भी आपके व्हीकल का कंबशन चैम्बर है उसके अंदर जो भी सिलेंडर और पिस्टन का मूवमेंट हो रहा है तो पिस्टन के ऊपर लगे होते हैं एक पिस्टन रिंग। अब कई बार क्या होता है, वो अगर रिंग खराब हो जाए तो जो भी ऑयल का पार्टीशन है वो नहीं हो पाता है और आपका जो ऑयल है वो कहीं ना कहीं कंबशन चैम्बर के अंदर पहुंच जाता है, और ऑयल अगर कंबशन चैम्बर के अंदर पहुंच गया तो वो बर्न होना स्टार्ट हो जाता है। और ऐसी कंडीशन में जो भी ऑयल लेवल है, फॉर एग्जांपल अगर मैक्सिमम लेवल आपका ऑयल था तो वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाता है और एक टाइम ऐसा आता है पूरा ऑयल Engine oil जो है वो बर्न हो जाता है। ऐसे कंडीशन में एक सिम्टम आपको ये भी देखने को मिलेंगे, जब व्हीकल को एक्सेलरेट करेंगे या फिर आइडल कंडीशन में भी अगर Engine oil बर्न हो रहा है तो ब्लैक स्मोक आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर व्हीकल जो है वो काफ़ी ज़्यादा ब्लैक स्मोक प्रोड्यूस कर रही है, काला धुआं आपको देखने को मिल रहा है, तो आप समझ जाओ कहीं ना कहीं Engine oil कंज्यूम हो रहा है और कंबशन चैम्बर में वो जल रहा है। तो इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि Engine oil जल रहा है या नहीं। थर्ड एक मोस्ट कॉमन रीजन आ जाता है, वो आ जाता है ऑयल लीकेज। तो फ्रेंड, बहुत से टाइम हमें ये लगता है कि Engine oil जो है वो कंबशन चैम्बर में जल रहा है, इस वजह से वो कम हो रहा है, लेकिन बहुत से टाइम फ्रेंड ये होता है हमारे व्हीकल के अंदर कहीं ना कहीं Engine oil का लीकेज होता है उस वजह से भी Engine oil level कम होता है। तो आप अपने व्हीकल के अंदर सारा चीज़ें चेक करो, अंडर बॉडी चेक करो, या फिर किसी भी वर्कशॉप पे जाके आप चेक करवा सकते हो कि कहीं से कोई लीकेज तो नहीं है। हो सकता है कि आपके ऑयल सम जो है वहाँ से कोई लीकेज हो सकता है, जो ड्रेन बोल्ट है हो सकता है वहाँ वो थोड़ा लूज रह गया है इसलिए लीकेज हो रहा है, या फिर हो सकता है आपके व्हीकल के अंदर जो मेन ऑयल सील है वो ख़राब हो गई है तो वहाँ से ऑयल लीकेज हो रहा है, इस वजह से कंजम्पशन ज़्यादा हो रहा है, मीन्स ऑयल लेवल कम हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपको चेक करना है, क्योंकि किसी भी लोकेशन से अगर आपके व्हीकल का Engine oil लीकेज हो रहा है तो लेवल डेफिनेटली कम होने वाला है। फोर्थ नंबर पे जो पॉइंट आता है, जो कि मैक्सिमम व्हीकल के अंदर ये रिपोर्ट होता है, हमारे व्हीकल के अंदर जैसे फ्रेंड आपको पता है पीसीबी वॉल होती है, तो कहीं ना कहीं क्या होता है, ये जो पीसीबी वॉल होती है वो कहीं ना कहीं फॉल्टी हो जाती है या फिर ख़राब हो जाती है। तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, जो Engine oil है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा कंज्यूम होता है और Engine oil level जो है वो हमें कम देखने को मिलता है। तो ये भी चीज़ आपको चेक करना है, जो पीसीबी वॉल है वो कहीं ना कहीं फॉल्टी तो नहीं है या फिर उसके अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ गई है। इसके बाद फ्रेंड फिफ्थ नंबर पे जो रीज़न आ जाता है वो आ जाता है आपके व्हीकल का इंजन हेड गैस्केट। फ्रेंड आपको जैसे कि पता होगा आपके व्हीकल के अंदर इंजन हेड गैस्केट लगा हुआ होता है। अब कई बार क्या होता है, वो इंजन हेड गैस्केट जो है वो उसका रबर हार्ड हो जाता है या फिर वो काफ़ी ज़्यादा वियर आउट हो जाता है या फिर उसके अंदर क्रैक फॉर्म हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं क्या होता है, Engine oil जो है वो आपके कंबशन चैम्बर में जाके मिल जाता है और वहाँ बर्न होना स्टार्ट हो जाता है। तो कहीं ना कहीं अगर इंजन हेड गैस्केट आपकी व्हीकल की ख़राब है, सबसे पहले तो आप ये चेक करो, अगर वो ख़राब है तो डेफिनेटली आपको उसे रिप्लेस करना ज़रूरी है। इसके बाद फ्रेंड सिक्स नंबर पे जो रीज़न आता है वो आ जाता है Engine oil का ख़राब होना। अब फ्रेंड बहुत से वीक मार्केट में ऐसा होता है, बहुत कई तरीके के Engine oil मिलते हैं। अब बहुत से टाइम क्या होता है, हम किसी भी तरीके का किसी भी ग्रेड का Engine oil अपने व्हीकल के अंदर टॉपअप कर देते हैं या फिर पूरा ही डाल देते हैं। कई बार ऐसा होता है आप किसी भी ख़राब ग्रेड का ऑयल अपने व्हीकल के अंदर डाल देते हो तो उस कंडीशन में भी कंजम्पशन बढ़ जाता है और प्रॉपर लुब्रिकेशन नहीं होता है, कहीं ना कहीं Engine oil level जो है वो रिड्यूस हो जाता है। तो ये भी मोस्ट कॉमन एक रीज़न देखा जाता है, अगर ग्रेड प्रॉपर नहीं है Engine oil का या फिर Engine oil की क्वालिटी प्रॉपर नहीं है, अच्छी नहीं है, तो उस कंडीशन में भी कंजम्पशन ज़्यादा हो जाता है। तो फ्रेंड ये सारे पॉइंट जो मैंने आपको बताया हो, यही कुछ मोस्ट कॉमन रीज़न निकलते हैं Engine oil का कंजप्शन अगर ज़्यादा हो रहा है तो। ये आप अपने व्हीकल के अंदर चेक करवा सकते हो, किसी से भी चेक करवा सकते हो, किसी वर्कशॉप पे जाके या सर्विस स्टेशन में जाके, और जो आपकी प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएंगी। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट रह जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।